indian bikes driving 3D। तो finally guys indian bikes driving 3D का अपडेट आ चुका है। तो अपडेट के अंदर कई सारी चीज़ें गेम में ऐड हो चुकी हैं, जैसे कि कार्स हो चुकी हैं, बाइक्स हो चुकी हैं और अपने फ़ोन में आगे एक नया आइकन जो है RGS tools. तो इसका क्या काम है वो मैं आपको आगे की वीडियो में पूरा बता दूंगा। तो सबसे पहला यूज़ ये है कि हम अपने फ़ोन का कलर चेंज कर सकते हैं। तो हमको RGS tools पर जाना है और हमको लिखना है P H O N E phone और सी ओ एल ओ आर। तो कलर की स्पेलिंग आप सी ओ एल ओ आर डालना और कलर डाल देना रेड। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि अपने फ़ोन का कलर रेड हो चुका है गाइज़। तो इसी तरीके से अगर आपको दूसरा कलर डालना है तो आप लिखेंगे फ़ोन कलर और जो भी आपको कलर डालना है, जैसे कि वाइट। तो हम फ़ोन कलर वाइट डालकर टिक कर देंगे तो देख सकते हैं कि आप फ़ोन का कलर वाइट हो चुका है। इसी तरीके से अगर फ़ोन का कलर चेंज करना है तो फिर से आप फ़ोन और कलर और अपने हिसाब से कलर डाल देंगे, जैसे कि मैं डाल रहा हूँ ग्रीन। तो मेरे ग्रीन कलर डालते ही फ़ोन का कलर हो चुका है ग्रीन। अगले RGS tool का यूज़ करने के लिए हम लोग को जाना पड़ेगा कार शोरूम। बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता कि कार शोरूम आखिर है कहाँ। अगर आप ये वीडियो पूरा देखते तो आपको पता चल जाएगा कि कार शोरूम है कहाँ। तो चलते हैं हम लोग कार शोरूम की ओर। वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया है जिससे आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो। तो फाइनली हम लोग कार शोरूम पहुंच गए हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि शोरूम के अंदर एक भी कार नहीं है। तो अब हम लोगों को क्या करना है, अब हम लोग करेंगे RGS tool का यूज़। तो हम लोग यहाँ पर टाइप करेंगे C A R S cars B U Y buy, हम लोग कर देंगे ओके। तो यहाँ पर शोरूम कार्स बाई का RGS tool लग चुका है। अब हम लोग को शोरूम से इतना दूर जाना है कि हम लोगों को शोरूम दिखे ना। तो चलते हैं शोरूम से बहुत दूर। तो हम लोग शोरूम से काफ़ी दूर आ गए हैं। तो यहाँ से शोरूम हमें बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। तो चलते हैं शोरूम की ओर और देखते हैं कि गाड़ियाँ आ चुकी हैं या नहीं आई हैं। तो चलते हैं। तो फाइनली गाइस हम लोग शोरूम पहुंच चुके हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक से एक लग्जरी कार्स आ चुकी हैं पहले से ऑलरेडी। तो चलकर देखते हैं कौन-कौन सी कार्स आ चुकी हैं। तो पहले नंबर पर खड़ी है सुप्रा, दूसरे नंबर पर मस्टैंग, तीसरे नंबर पर फरारी। बहुत सही। तो दूसरे शोरूम में कौन-कौन सी खड़ी है, तो यहाँ से मेरे को पहले नंबर पर लैम्बोर्गिनी दिख रही है। तो चलकर देखते हैं। जी हाँ, पहले नंबर पर लैम्बोर्गिनी, दूसरे नंबर पर मैकलेरन और तीसरे नंबर पर Lamborghini V two. RGS tool का जो तीसरा यूज़ है वो है टेलीपोर्टेशन का। तो आप जहाँ पर खड़े हैं आपको RGS tool पर सीधा टाइप करना है S A V E save. तो आपको सेव करके बस छोड़ देना है और उस जगह से आपको बहुत दूर चले जाना है। तो फाइनली हम लोग उस जगह से बहुत दूर आ चुके हैं। तो अब हमको करना क्या है, हम लोग को RGS tool open करना और यहाँ पर टाइप करना है L O A D load. बस लोड टाइप करके आपको क्लिक कर देना है और आप देख सकते हैं ये आपके साथ हो गया जादू। आप जहाँ पहले थे वहीं आप आ चुके हैं।
तो टेलीपोर्टेशन का एक और बार यूज़ करेंगे। एक और बार यूज़ करने के लिए मैंने गाड़ी स्पॉन कर ली है और मैं यहाँ से जाने वाला हूँ फिर से दूर। तो मैं ज़्यादा दूर जाऊँगा नहीं, मैं बस अपनी गाड़ी को यहीं तक ले जाऊँगा। उसके बाद मैं उतर कर इस दीवार के पीछे खड़ा हो जाऊँगा। उसके बाद मैं अपने RGS tool पर फिर से लोड टाइप करूँगा। तो मैं जल्दी से खड़ा हो गया हूँ और मैंने RGS tool खोल लिया और मैं यहाँ पर टाइप कर दूँगा LOAD लोड। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया और मैं फिर से टेलीपोर्ट होकर उसी जगह पर आ चुका हूँ गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं। आरजीएस के अगले टूल में हम लोग आसमान में जेट प्लेन्स उड़ा सकते हैं। तो जेट प्लेन उड़ाने के लिए आपको करना क्या है, सिंपली आपको RGS tool open करना है और वहाँ पर टाइप करना है JET। बस आपको JET type कर कर बस क्लिक कर देना है और आप आसमान में देखेंगे कि जेट उड़ने लगेगा। तो ये आप देख सकते हैं, ये देखिए तो जेट आपको उड़ने लगा। तो आप जितनी बार RGS tool पर जेट टाइप करेंगे उतनी बार जेट उड़ेगा और उतने ही जेट उड़ेंगे। अगर आप 10 बार टाइप करेंगे तो 10 जेट आपको आसमान में दिखेंगे। तो मैं यहाँ पे जल्दी से 3-4 बार टाइप कर देता हूँ। तो मैं आसमान में देख सकता हूँ कि 2-3 तो मेरे सामने ही है। तो जितनी बार मैंने टाइप किया उतनी बार जेट ये पूरे आ चुके हैं आसमान में। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक कर दे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। आगे के अपडेट मैं जल्दी ही देता रहूँगा।